ओम गणेशाय नमः। आज की वीडियो में हम आपको गणपति जी का मुखौटा बनाना सिखाएंगे। तो एक हार्ड पेपर ले रहे हैं हम, लाइक चार्ट का पेपर होता है या फिर अगर प्लेन पेपर है तो आप उनको चिपका कर थोड़ा सा स्टिफ कर सकते हो। और प्लेट लेकर हमने इस तरीके से एक राउंड सर्कल हमें बनाना है। तो ये हमारा बन गया है। अब इसमें हमें आइज़ बनानी है। आइज़ ध्यान रखें कि नॉर्मल हमारी जैसी आइज़ रहती है, लाइक फ्लैट नहीं बनानी है, थोड़ी सी इस तरीके से शेप देनी है तो वो थोड़ा सा और अच्छा लुक आएगा। जैसे कि आपने देखा एलिफेंट की आइज़ भी रहती है, वो थोड़ी तिरछी रहती है। तो हम इस तरीके से यहाँ पर बना रहे हैं, पहले मार्कर से या स्केच पेन से, और रेड कलर से हमें यहाँ पर तिलक बनाना है एग्जैक्टली इस तरीके से। एंड फिर क्या है कि ये जो इनर पार्ट है हम उसको कटर से कट कर लेंगे, जो कि बहुत आराम से कट हो जाता है। तो ये हमने निकाल लिया है। और अब बनाने वाले हैं हम यहाँ पर कान। तो कान बनाने के लिए हम एक और सर्कल बना सकते हैं इस तरीके से। आप प्लेट रख सकते हैं, वही प्लेट या थोड़ी छोटी साइज़ की रख सकते हैं, बस बीच से उसे हमें कट करना है। तो ये बहुत ही आसान तरीका है बनाने का, और बन बनने के बाद ही किस तरीके से दिखेगा वो भी आपको देखने को मिलेगा। तो देखिए इस तरीके से हाफ सर्कल्स हो चुके हैं यहाँ पर, और थोड़ी सी हम डिटेलिंग कर देते हैं जिससे कि वो एक अच्छा सा लुक आएगा। आप कलर डिफरेंट भी ले सकते हैं। यहाँ पर मेरे पास जो अवेलेबल था मैं आपको दिखा रही हूँ। अब बस ग्लू लगाकर इस तरीके से यहाँ पर पेस्ट करना है, दोनों साइड्स में हमें पेस्ट करना है। तो ये जो आप मुखौटा बनाएंगे आप गणेश फेस्टिवल में बच, बच्चे इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कोई Fancy Dress हो तब बनाना हो तो बहुत ईजी है। तो अब बनाने वाले हैं यहाँ पर सूंड। तो सूंड बनाने के लिए इस तरीके से थोड़ा लंबा हमें एक ये पेपर चाहिए और इसे हम थोड़ा सा पेंसिल से रफली हम ड्रॉ कर देंगे लाइंस, क्योंकि सूंड की एक जैसी शेप तो नहीं रहती, हमें थोड़ा सा नीचे से थोड़ा नैरो दिखाना है और ऊपर से थोड़ा ब्रॉड। तो और हमने थोड़ा मोड़ भी दिया उसे, आप देख सकते हैं इससे क्रीज आ गई जो कि एक अच्छा सा लुक देगा। और थोड़ी डिटेलिंग कर देते हैं पेन से, रेड पेन से। यहाँ पर आप डिज़ाइन थोड़ा और डिफरेंट भी कर सकते हैं। और यहाँ नीचे हम इस तरीके से राउंड बना देंगे, इसे थोड़ा सा इस तरीके से मोड़ देंगे। आप चाहे तो इसे ग्लू लगाकर इसी तरीके से सेट भी कर सकते हैं, उससे एक और अच्छा सा सूंड का जो लुक आएगा, जैसे गणपति जी की रहती है मुड़ी हुई, वैसी उसका लुक आ सकता है। तो अब देखिए यहाँ पर हमें एक मार्क करनी है, मार्किंग, क्योंकि वैसे तो आप डायरेक्टली यहाँ पर चिपका भी सकते हो सूंड को, बट मैं थोड़ा सा कट करके और इसे अंदर की तरफ चिपका दूंगी ताकि वो ऐसा लगे कि वो अंदर से आ रही है जैसे कि होती है एक्चुअली। तो यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर पेस्ट कर दूँगी। तो ये देखिए हो गई है यहाँ पर फ्रीली हमारी। और अब यहाँ पर देखिए मैंने ग्लू लगा ही दिया है तो एकदम सेट हो गई वैसे। अब वाइट कलर का पेपर ले रहे हैं जिससे हम उनके दांत बनाने वाले हैं। पहले तो एक ही साइज़ के हम दांत बना लेते हैं।
तो मोड़ दिया है तो ड्रॉ करके कट आउट ले लेंगे तो एक साइज़ के ही हमारे दो निकल आएँगे। बट क्योंकि एक दांत टूटा हुआ है, एक दांत साबुत है तो इसलिए हमें क्या करना है, एक दांत को हाफ हम कट कर देंगे इस तरीके से। तो हमारे देखिए दोनों तैयार हुए, एक दंत वाले जो यहाँ पर अब हम इसे भी चिपका देंगे और दूसरा भी हमें चिपका लेना है। तो देखिए ये भी हमारे दांत तैयार हो चुके हैं और अब बारी आती है मुकुट की। तो देखिए जो लेफ़्ट ओवर पार्ट था पेपर का, जो हमने जैसे पहले फेस के लिए निकाला था, उसके ऊपर का ही ये पेपर है, तो मैं उसको ही यूज़ कर रही हूँ। तो शेप हमने ड्रॉ कर ली है जो हमें चाहिए, मेजरमेंट भी ले ली है। तो यहाँ पर बस इस तरीके से कट आउट लेंगे, पर ये क्योंकि पिंक कलर का है तो हमें ये कलर का तो नहीं चाहिए मुकुट, तो थोड़ा सा गोल्डन होना चाहिए तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। अब मेरे पास कोई गोल्डन पेपर है, जैसे गिफ्ट रैपिंग पेपर होते हैं या फिर कई बार कुछ और बॉक्सेस में भी होते हैं, तो वो आप इसमें लगा सकते हैं। तो बस बहुत ही सिंपल है, ग्लू हम यहाँ ग्लू लगाकर इसे इस तरीके से पेस्ट कर देंगे और पीछे जो एक्स्ट्रा आप जो एक्स्ट्रा पेपर है उसको हम कट आउट कर लेंगे, निकाल लेंगे, बहुत ही आराम से वो भी निकल जाएगा। फ्रेंड्स, आप हमारी वीडियो को अगर पहली बार देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आने वाली ऐसी ही क्रिएटिव वीडियोस को आप एंजॉय कर पाएँ। भगवान जी से रिलेटेड और भी वीडियोस आपको देखनी है तो हमारे चैनल पर भी देख सकते हैं और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, नहीं तो सबसे पहला जो कमेंट है उसमें भी देख सकते हैं। तो देखिए मुकुट को हम यहाँ पर चिपका रहे हैं इस तरीके से। तो देखिए हमारा मुकुट भी बन गया है और चिपकने के बाद अच्छे से सेट हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या है कि एक चीज़ रहती है स्ट्रिंग, तो स्ट्रिंग कैसी लगाई जाए, तो मैं यहाँ पर एक इलास्टिक यूज़ कर रही हूँ। तो बस हमें एक नॉट बांधना है इसमें और सेलो टेप यहाँ पर लगा देंगे। बहुत ही आसानी और आराम से चिपक जाती है। नॉट लगा दीजिए, नहीं तो वो निकल जाएगी। अब हेड के हिसाब से हमने थोड़ा सा मेजर कर लिया। वैसे भी इलास्टिक तो स्ट्रेचेबल होती है तो यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो दोनों को हम यहाँ पर टेप लगा लेंगे तो ये हमारी पहनने के लिए बिल्कुल ईजी एंड कंफर्टेबल बन गया है। और अब थोड़ी सी डिटेलिंग कर देंगे हम मुकुट में। तो मार्कर से मैं कर रही हूँ, इससे क्या होगा कि जब मुकुट पूरा बन जाएगा तो बहुत ही अच्छा लगेगा, दिखेगा। प्लेन थोड़ा सा नहीं इतना अच्छा लग रहा था, तो थोड़ी हमने डिटेलिंग कर दी है इसमें, तो इससे एक अलग ही यहाँ पर लुक आ जाएगी मुकुट की भी। तो देखिए हमारा इस तरीके से जो मुखौटा है गणपति जी का वो बनकर तैयार हो गया है। और आपने देखा है कितना आसान है और निर्भय ने यहाँ पहनकर भी दिखाया हुआ, हमने उसको पूरा गणपति जी बनाया है। उसका ब्लॉग आप उसके चैनल पे देख सकते हैं जो हम गणपति फेस्टिवल का भी बनाएंगे और पोस्ट करेंगे। Thank you so much for watching and keep watching our videos. I hope आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा। Thank you so much for watching.